में विद्यामितान अतिथि शिक्षक संघ ने अपनी मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन किया है। विद्यामितान अतिथि शिक्षक संघ ने नारेबाजी करते हुए कहा कि मंत्री टीएस सिंहदेव के बंगले और डीपीआई कार्यालय का घेराव किया जाएगा। प्रदेश अध्यक्ष राकेश साहू ने बताया कि शिक्षक भर्ती में 2 अंक बोनस की मांग नहीं की जा रही है। सभी वर्ग 1 में पढ़ते हैं, सरकार वर्ग 2 और 3 में दे रही है। अगर शासकीयकरण की मांग पूरी नहीं होती तो बड़ा आंदोलन किया जाएगा।
पड़ रहा है और वही नया शिक्षा नीति जो है 2023 की लागू होने वाली है। सरकार जो है 26 जून को इस बार स्कूल को खोल रहे हैं। हमारे साथ चर्चा के लिए ऐसे शिक्षक मौजूद हैं जो घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र में अपना शिक्षा जैसे सेवा कार्य दे रहे हैं, वो भी बहुत ही कम पेमेंट में। लेकिन आज उन लोगों के साथ जो कुछ हो रहा है वे बहुत ही नाराज हैं। नमस्कार, मैं रुपेश साहू और आप देख रहे हैं sadhna news. हमारे साथ पहुना के रूप में जो शिक्षक हैं वो है अतिथि शिक्षक जो विद्यामितान संघ से ताल्लुकात रखते हैं। उनसे हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से उन लोगों के पास आज समस्या आन पड़ी है। राकेश साहू जी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं विद्यामितान अतिथि शिक्षक संघ के, जी बहुत बहुत स्वागत है सर।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या समस्या आप लोगों के बीच आ गई है इस समय?
मैं हमारे बीच समस्या तो बहुत है, लेकिन अभी शासन और प्रशासन द्वारा जो 2 अंक की बोनस देकर हमें छलपूर्वक जो बाहर निकालने का जो षड्यंत्र रच रहा है, उनके खिलाफ आज हम लोगों का विरोध प्रदर्शन डीपीआई में है। और डीपीआई में पूरे प्रदेश भर की जो हमारी अतिथि शिक्षक है वो इकट्ठा होंगे और वहाँ घेराव किया जाएगा।
जी, आखिर डीपीआई घेराव क्यों किया जा रहा है, ये जानना चाहेंगे आपसे।
सर, डीपीआई घेराव इस कारण से किया जा रहा है कि आप 2 अंक प्रतिवर्ष देने का जो बात किया है शैक्षणिक सत्र, तो शैक्षणिक सत्र तो हमारा पूरा ही नहीं हुआ है 4 सालों में।
जी जी
तो आप और ये बोल रहे हो कि 10 अंक हम जो अतिथि शिक्षक है उनको दिया जा रहा है करके, जो ढिंढोरा आप पीट रहे हो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया में, किंतु हमें तो 2 अंक भी मिलना मुश्किल हो गया है। इस कारण से हम लोग डीपीआई का आज घेराव करने जा रहे हैं।
जी
और कई साथी हमारे उम्रदराज हो गए हैं जो इस भर्ती में फॉर्म नहीं डल पाए हैं।
जी
कई लोगों का टेट क्लियर नहीं हो पाई क्योंकि वो व्याख्याता पद पर है।
जी
व्याख्याता पद पर अपना 8 सालों से सेवाएं दे रही है, तो उनको टेट की आवश्यकता ही नहीं पड़ता।
जिस हिसाब से सरकार अपने मैनिफेस्टो में, चुनावी मैनिफेस्टो में वादा जो किए थे आप लोगों के लिए, जन घोषणा पत्र में बताया, बोले थे कि नियमितीकरण किया जाएगा। नियमितीकरण के लिए आप लोग लगातार 65 दिन का अनिश्चितकालीन हड़ताल भी किए और लगातार समय समय पर आप लोग हड़ताल करते रहे। क्या परिणाम निकल के सामने आया था? ऐसे कई सत्ता पक्ष के नेता हैं, साथ ही कई अधिकारी हैं जो आप लोगों को हौसला दिलाए और आपको भरोसा दिलाए कि आपका नियमितीकरण होगा। ऐसे लोगों को क्या कहना चाहेंगे और वाकई में जो नियमितीकरण आप लोग का नहीं हो पाया है, आगे की रणनीति क्या रहेगी?
जी जी बिल्कुल। जब 2018 की चुनावी जो माहौल था, उस समय हमारा 28 दिन का हड़ताल हुआ। उस 28 दिन के हड़ताल में माननीय TS बाबा जी आए थे समर्थन देने के लिए, और जो तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष माननीय आज का वर्तमान CM साहब भी हमारे उस हड़ताल को समर्थन दिए और जूस पिलाने का काम उनके माध्यम से हुआ। किंतु जैसी ही सत्ता में आया और सत्ता में आने के बाद विद्या मितानों की हितों के संरक्षण की बात की, लेकिन हितों की संरक्षण तो नहीं कर पाए और आगे जैसे जैसे आगे बढ़ते गए हमारे साथियों को बेरोजगार एक प्रभावित करने का काम किया है तो इस सरकार ने किया है। और आने वाले अभी जो और चुनाव है अक्टूबर नवंबर में, उनकी थोड़ा उनमें भी प्रभाव पड़ेगा।
पूरा शिक्षा सत्र तो नहीं चल पाया है, तो जिस हिसाब से 10 अंक बोनस की बात कर रहे हैं, प्रत्येक वर्ष दो अंक बोनस है ना, तो प्रत्येक वर्ष के अकॉर्डिंग तो 2 अंक बोनस नहीं मिल रहा है, पूरा शिक्षकी कार्य जो है नहीं हो पाया है 365 दिन का।
जी। जी जी।
तो आप लोग क्या एक्सेप्ट करते हैं ऐसे जो बोनस दे रहे हैं उनको?
नहीं, हम बिल्कुल इनका एक्सेप्ट नहीं करते, इनका विरोध करते हैं। जब से ये कैबिनेट में 2 अंक वाली बात चली है तब से हम लोग विरोध किए हैं और विरोध करते आए हैं। उससे पहले 2 बार और हड़ताल रैली की है 2 अंक का विरोध करने के लिए। DPI मंत्रालय, यहाँ तक कि CM को भी ज्ञापन सौंपा गया है कि हमें 2 अंक की बोनस नहीं चाहिए, जो आपने जनघोषणा पत्र में जो वादा किया हो नियमितीकरण का, हमें बस वही चाहिए हमें।
जी, आपके जो है लगातार पूरे प्रदेश में देखा जाए तो विद्यामितान जो साथी है आपके, वो पूरे जिले में है, पदाधिकारी सदस्य सभी लोग हैं।
जी जी जी।
तो क्या 2023-24 के इस विधानसभा चुनाव में आप लोगों के नियमिती ना कराने का असर सरकार को देखने को मिल सकता है कि आप लोग जो है शून्य रहेंगे?
बिल्कुल देखने को मिलेगा। जिस प्रकार से 2018 में अपने चुनावी जन घोषणा पत्र में जो वादा किया गया था कि विद्यामितानों को हम प्राथमिकता से नियमितीकरण किया जाएगा, उसके बाद भी अगर नहीं करते तो आने वाले चुनाव में बिल्कुल इनकी खामियाजा मिलेगी।
जी
हम लोग 2000 हैं और 2000 पूरे प्रदेश भर में जो 2000 है, उस 2000 परिवार में एक एक शिक्षक के पीछे 20-20 को काउंट कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, तो 20-20 का काउंट करेंगे तो बिल्कुल ही इस चुनाव पर, आने वाले चुनाव पर प्रभाव पड़ेगा और इनकी खामियाजा सरकार को भुगतना पड़ेगी।
जी जी। हम बात कर रहे थे अभी राकेश साहू जी से, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं विद्यामितान अतिथि शिक्षक संघ के। आज डीपीआई का घेराव करने वाले हैं और सरकार के द्वारा जो 2 अंक बोनस दिया जा रहा है उनका वो विरोध करते हैं। देखने वाली बात होगी कि सरकार इनके पक्ष में कब तक फैसला करती है या जो है विद्यामितान अतिथि शिक्षक संघ है यूं ही ऐसे लड़ते रहेंगे। कैमरामैन दुर्गेश साहू के साथ रुपेश साहू, sadhna news. अभी पढ़ रहा है।